हरियाणा चुनाव में मिली हार से कांग्रेस पार्टी ने शायद सबक ले लिया है। चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले ही महाराष्ट्र में कांग्रेस पार्टी के सीनियर लीडर्स ने अपनी पूरी फौज उतार दी है। महाराष्ट्र चुनाव के लिए कांग्रेस ने 13 सीनियर नेताओं को बड़ी जिम्मेदारी दी है। इसमें 11 सीनियर नेताओं को ऑब्जर्वर बनाया गया है। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को मुंबई और कोंकण का ऑब्जर्वर बनाया गया है, तो छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी को विदर्भ यानी कि अमरावती और नागपुर का ऑब्जर्वर नियुक्त किया है। राजस्थान के पूर्व डेप्यूटी सीएम सचिन पायलट को मराठवाड़ा का ऑब्जर्वर बनाया गया, तो छत्तीसगढ़ के पूर्व डेप्यूटी सीएम टीएस सिंहदेव को वेस्टर्न महाराष्ट्र का ऑब्जर्वर नियुक्त किया गया। इसके अलावा नासिर हुसैन को कांग्रेस ने नॉर्थ महाराष्ट्र की जिम्मेदारी सौंपी। दो नेताओं यानी कि मुकुल वासनिक और अविनाश पांडे को सीनियर इलेक्शन कोऑर्डिनेटर नियुक्त कर दिया है। कांग्रेस की कोशिश ये है कि जिस गुटबाजी की वजह से हरियाणा में हार हुई, वो गलती महाराष्ट्र में ना दोहराई जाए।
क्या कांग्रेस पार्टी तैयार है?
नहीं, हम तो इसलिए समाधानी है कि चलो इलेक्शन तो शुरू हो रहा है, होगा कि नहीं ऐसा लगता था। पूरे लोग साशंक थे कि इस बार जैसा स्थानिक स्वराज्य संस्था है उसका इलेक्शन आगे आगे जा रहा, वैसा ये असेंबली का ही जाएगा ऐसा लगता था। चलो शुरू हो गए, आघाड़ी की तैयारी है, जीत जाएंगे हम।
सर, पहली लिस्ट कब तक उम्मीद करें आप लोग की अकेली आएगी या जॉइंट आएगी?
नहीं, जो आएगी वो साथ में हम डिसाइड करने वाले हैं। अलग आ सकती है या एक साथ आ सकती है, लेकिन जॉइंटली भी इलेक्शन करने वाले हैं हम।
मुद्दे क्या होंगे जिस पर इस बार जो है महाविकास अघाड़ी और खासतौर पे कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ने वाली है?
नहीं, हमारे मुद्दे तो 2 दिन पहले एक प्रेस हो गई हमारी, हमने तो 4 सीट रखा है और हम क्या करने वाले हैं इसके बारे में भी जल्दी हम बताएंगे।
बीजेपी की तरफ से कहा जाए या फिर जो उन लोकसभा चुनाव के दौरान उनकी तरफ से जो गलतियां हुई जिस वजह से महाविकास आघाड़ी काफ़ी हद तक आगे बढ़ गई थी पूरे चुनाव में, उन गलतियों को कर लिया गया है। कास्ट कैलकुलेशन पे खासतौर पे ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है उनकी तरफ से।
नहीं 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 नहीं, गलती इलेक्शन में नहीं थी। 10 साल गलतियां कर रहे हो और लोगों के ध्यान में आया है कि ये गलत लोग हैं, गलती से नहीं, गलती से उनको चुन कर दिया है।